Hello friends, IAS PCS study के इस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पे आपका स्वागत है। हम लोग bihar special series को पढ़ रहे हैं, जिसमें हमने पिछले लेक्चर्स में बिहार की जो मॉडर्न हिस्ट्री है उसको हमने पढ़ा था। जो मॉडर्न हिस्ट्री में बिहार का कंट्रीब्यूशन है उसको हमने कई बार पढ़ लिया था। इसके बाद हम लोग आज बिहार की भूगोल को पढ़ने वाले हैं, जिसमें हम विभिन्न भौगोलिक परिदृश्य, नदियाँ, उद्गम स्थल, अन्य फैक्ट्स और कुछ जलप्रपात और विभिन्न तथ्य हैं उनको मैपिंग के साथ पढ़ेंगे। चूँकि ये लेक्चर इसलिए बनाया गया ताकि आप बार बार रिवाइज कर सकें। छोटा सा कंटेंट है, पंद्रह से बीस मिनट का ये कंटेंट आपको कई बार पढ़ लेंगे तो आपको क्वेश्चन गलत होने के जो चांसेस होते हैं वो कम हो जाएंगे। हमारा उद्देश्य यही था इस वीडियो बनाने का, क्योंकि अन्य जो लेक्चर्स हैं हमने देखा यूट्यूब पे पढ़े होंगे या पेड लेक्चर्स होंगे, वो घंटों घंटों के हैं, उससे आपका रिवीजन नहीं हो पाएगा। आप एग्जाम के समय उसको रिवीजन रिवाइज कर नहीं पाएंगे, उसका रिवीजन भी नहीं हो पाएगा। इसलिए आप इस कंटेंट को कई बार रिवीजन के पर्पज़ से यूज करिए, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं। बिहार के मैपिंग के साथ शुरू करेंगे। और बिहार के मैपिंग को हमने पिछले लेक्चर्स में बताया है। सबसे जो पश्चिमी, जो सबसे उत्तरी, सबसे पूर्वी, सबसे दक्षिण पूर्वी और अन्य जो ज़िले हैं उनके क्रम को और जो ज़िलों की अवस्थिति के बारे में हमने पिछले लेक्चर्स में मैपिंग के साथ अटैच किया था। जब जो मेरा पहला लेक्चर है बिहार तथ्य में, उसमें हमने बताया है बिहार की मैपिंग को कैसे करना है। ज़िलों को क्रम के क्रम वाइज याद करिए, इनके पूरब से पश्चिम, उत्तर से दक्षिण का क्रम जो है आप एक बार देख लीजिए। सबसे उत्तरी, दक्षिणी, पश्चिमी, पूर्वी के जिला देख लीजिए। और मैपिंग में एक काम आपको और करना है कि जो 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 विभिन्न राज्य हैं, जैसे बंगाल हो गया, झारखंड हो गया, उत्तर प्रदेश हो गया, इनसे कितने ज़िले चिपके हुए हैं, कितने ज़िलों की स्थिति क्या है, ठीक, कौन से ज़िले लैंड लॉक हैं, लैंड लॉक लैंड लॉक ज़िले कौन से हैं, यानी लैंड लॉक मतलब भू आवासित राज्य, यानी ज़िले, सॉरी ज़िले जो कि जो विभिन्न जो जो घिरे हुए, जैसे मुजफ्फरपुर हो गया, लैंड लॉक है, तो कितने ज़िले लैंड लॉक हैं इसको देखना है। तो कौन सबसे बड़ा है, कौन सबसे छोटा है, और और सबसे महत्वपूर्ण जो है कि ज़िलों में किसमें सबसे अधिक साक्षरता दर है, साक्षरता दर साक्षरता दर सबसे अधिक कहाँ है, से सबसे कम साक्षरता दर वाला कौन जिला है, कम साक्षरता दर वाला, ठीक। इसी के साथ साथ जो है कि जो जिस किस ज़िले में लिंगानुपात लिंगानुपात की स्थिति क्या है, ये सारे जो चीज़ों को आप मैप में ज़िलों की अवस्थिति के साथ देखिए, क्योंकि इससे होगा ये कि प्रश्न बनेगा तो आपको एकदम माइंड में क्लियर रहेगा। हो सकता है कि प्रश्न ये भी पूछ दे ऐसे कि इनके ज़िलों का उत्तर से दक्षिण क्रम बताइए, तो क्रम क्रम वाइज भी आपको देखना है, आपको पूरब से पश्चिम का भी क्रम, उत्तर से दक्षिण का क्रम, ये सारी चीज़ों को आपको देखना है, ठीक है। तो स्टेट कैपिटल, डिस्ट्रिक्ट बाउंड्री और स्टेट बाउंड्री, सारी चीज़ों को इंटरनेशनल बाउंड्री। अब ये पूछ सकता है कि इंटरनेशनल, अब ये भी क्वेश्चन ऐसे बना सकता है कि ऐसे नहीं पूछेगा कि नेपाल से किस सटे हुए कितने जिले हैं, हो सकता है ये भी पूछ दे कि इंटर बिहार में इंटरनेशनल बॉर्डर शेयर करने वाले कितने ज़िले हैं। तो प्रश्न पूछने की प्रकृति कुछ भी हो सकती है, पर आपका जो कॉन्सेप्ट है वो क्लियर होना चाहिए, तो आपका गलत नहीं होगा, बिल्कुल गलत नहीं होगा। ठीक, तो आपको जो है चलिए शुरू करते हैं। ये बिहार के ज़िले हैं, इन ज़िलों को आपको एकदम याद देखना है, याद करना है। कम से कम मैपिंग को पंद्रह बार देखिए, आपको याद हो जाएगा। इसी के साथ साथ जो है इसमें कुछ चीज़ें हैं, जैसे कि इसमें आ, सबसे मोटे तौर पे बताया है, गंगा नदी का प्रवाह बताया है, दिखाया, कोशी है, ठीक है, गंडक है, जो मतलब इसमें मुख्य मुख्य जगहों जगहों का नाम है, ठीक, जो मुख्य मुख्य जो मेजर रोड्स हैं, एयरपोर्ट्स हैं, रेलवे हैं, नेशनल पार्क्स हैं। नेशनल पार्क को भी इस मैपिंग में अटैच, इसलिए हमने इस मैप को अटैच कर दिया कि राजगीर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी, ठीक, कैमूर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी, सब चीज़ों को देखना है। जैसे गंडक नदी हो गया, ठीक, गंडक नदी हो गया, गंगा हो गया, ये ये कहाँ से उद्गम हो रही है, इसका मतलब बिहार में उद्गम कहाँ से है, कहाँ घुस रही है, फिर कहाँ से ये किस ज़िले से बाहर जा रही है, ठीक। तो इसको आप एक बार ध्यान से ध्यान से इसको कम से कम तीन से चार बार देखिए। और इस इस मैप को चूँकि कंटेंट जब हम पढ़ा देंगे तो मैप को देखना आपको आसान हो जाएगा। तो चलिए कंटेंट को शुरू करते हैं। बिहार की जो भूगर्भिक संरचना है, बिहार की जो भूगर्भिक संरचना है उसमें कित क्या क्या है, बिहार की भूगर्भिक संरचना में चट्टानों के प्रकार, चट्टानों के प्रकार देखना है, चार चट्टानें पाई जाती हैं, धारवाड़ है, विंध्यन श्रेणी की चट्टानें हैं, टर्सरी चट्टानें हैं और क्वाटरनरी चट्टानें हैं, क्वाटरनरी चट्टानें हैं। तो क्षेत्र क्या है इनका, क्षेत्र क्या है, धारवाड़ श्रेणी। धारवाड़ श्रेणी की जो चट्टानें हैं वो कहाँ पाई जाती हैं, दक्षिण पूर्वी बिहार, जैसे कि मुंगेर, जमुई और नवादा में, ठीक है, मुंगेर, जमुई, नवादा। अब आपका काम क्या है, मुंगेर, जमुई, जमुई और नवादा देखिए। यहाँ आपको इस मैप में मुंगेर, जमुई और नवादा को देखना है। कहाँ से देखना है, मुंगेर, जमुई और नवादा। यह क्या पाई जाती है, यहाँ धारवाड़ श्रेणी की चट्टानें पाई जाती हैं। यहाँ अभ्रक पाए जाते हैं। क्या पाए जाते हैं, यहाँ पे आपको अभ्रक मिलता है, ठीक, अभ्रक के निक्षेप मिलते हैं, ठीक। तो इस तरह से मैपिंग को आपको पढ़ना है। इस तरह से पढ़ेंगे तो आपको एकदम याद रहेगा। विंध्यन श्रेणी की चट्टानें कहाँ पे हैं, दक्षिण पश्चिम बिहार, जैसे कैमूर और सोन में हुआ, सोन नदी घाटी में, रोहतास जिले में, ठीक है। तरसई चट्टानें कहाँ पे हैं, बिहार के जो हिमालय तराई क्षेत्र हैं, खासकर हिमालय तराई वाले क्षेत्र कौन है, जो पश्चिमी चंपारण ऊपर वाले जो क्षेत्र होंगे और उनसे सटे। और क्वाटनरी चट्टानें कहाँ पे हैं, छोटा नागपुर पठारी क्षेत्र के भागों में, जो अधिकांश भाग में जो चट्टानें पाई जाती हैं। चूँकि प्रश्न ये भी पूछ सकता है कि बिहार के अधिकांश भागों में पाई जाने चट्टानें कौन सी हैं, तो आपको उत्तर लिखना है कि क्वाटनरी चट्टानें पाई जाती हैं। इसको क्वाटनरी चट्टानें जो होती हैं ये अधिकांश भागों में पाई जाती हैं। अच्छा, बिहार को कितने भागों में बांटा जाता है, तीन भागों में, तीन भू आकृतिक प्रदेशों में बांटा जाता है। कौन है, शिवालिक श्रेणी है, बिहार का मैदान है और दक्षिणी पठारी क्षेत्र है। कौन कौन से है, शिवालिक श्रेणी है, बिहार का मैदान है और दक्षिणी दक्षिण वाला क्षेत्र है बिहार का, जो नीचे वाला जो झारखंड से हटा हुआ ये पठारी क्षेत्र है, ठीक। तो ऊपर वाला जो शिवालिक क्षेत्र है और बिहार का बीच में मैदानी क्षेत्र है, जहाँ पे जो नदियाँ प्रवाह होती हैं, गंगा नदी का खूब सारा विस्तार है।
शिवालिक श्रेणी का विस्तार कहाँ है? बिहार के पश्चिमी चंपारण के उत्तरी भाग में। आप यहाँ देखिए पश्चिमी चंपारण की अवस्थिति, बिहार के पश्चिमी चंपारण की स्थिति जो है ये उत्तरी वाला भाग, ये वाला, ठीक। और ये वाले जो ये जो क्षेत्र है ये सही शिवालिक श्रेणी है यहाँ पे, ठीक है। तो शिवालिक श्रेणी का यही विस्तार है। अब इसमें क्या है, इसमें दून होते हैं, कुछ दून होते हैं, कुछ घाटियाँ होती हैं, कुछ श्रेणियाँ होती हैं। तो इसमें इसे रामनगर दून, सोमेश्वर श्रेणी और हरहा घाटी के नाम से विभाजित रूप में इसको विभाजित किया जाता है। सोमेश्वर श्रेणी जो है वो पश्चिमी चंपारण में है, आपने देखा। और उसकी सबसे जो सबसे ऊंची चोटी क्या है वो बहुत इंपॉर्टेंट है, प्रश्न बन सकता है, फोर्ट सोमेश्वर। फोर्ट सोमेश्वर इसका, सोमेश्वर इसका सबसे ऊंची चोटी है। सोमेश्वर, भिखना, भिखना ठोरी, मवाद जो है इसके दर्रे हैं जो भारत और नेपाल के बीच संपर्क मार्ग बनते हैं। ये याद रखिएगा नाम, सोमेश्वर, भिखना ठोरी और भिखना ठोरी और इसके बाद जो है मवात, यही प्रमुख दर्रे हैं। ये क्या है आपके दर्रे हैं। ये आप यहाँ पे देखिए दर्रे क्या होते हैं, जो पास होते हैं, ठीक है। यहाँ से ये दर्रे हैं और यहाँ से नेपाल का रास्ता बनता है, ठीक है। तो इस तरह से आप इन दर्रों को याद रखना है। इसी के साथ साथ बिहार के जो मैदान क्षेत्र उसको दो भागों में बांटे हैं, गंगा के मैदान उत्तरी मैदान और गंगा का दक्षिणी मैदान। अब कैसे देखेंगे मैपिंग में, इसलिए इसको दूसरा मैप अटैच किया मैंने। गंगा क्षेत्र आप देख रहे होंगे, ये गंगा नदी, ये हो गया आपका ऊपर शिवालिक श्रेणी हो गई, नीचे दक्षिणी पठार भाग हो गया, ये गंगा का उत्तरी भाग है और ये गंगा का दक्षिणी भाग है, ये आपका विभाजन हो गया। तो इस तरह से गंगा के मैदान को भी दो भागों में विभाजित करते हैं। अच्छा, गंगा का जो उत्तरी मैदान है गंगा के उत्तर दिशा से मिलने वाली नदियों से मिलता है, बना है, और दक्षिणी मैदान जो होता है वो दक्षिणी दिशा से मिलने वाली नदियों से बनता है। यानी कि तो गंगा में दक्षिण भाग से जो नदियाँ निकलती हैं वो आकर के मिलती हैं तो वो दक्षिणी मैदान बनता है, ये गंगा नदी है। और ऊपर से जो उत्तर से जो आती हैं तो ये उत्तरी मैदान बनता है। उत्तरी का जो मैदान है वो विस्तार पश्चिमी पूर्वी चंपारण, समस्तीपुर, बेगूसराय, सहरसा और कटिहार में है। तराई क्षेत्र है जो ये पूर्वी चंपारण वाला। तो इसको आपको मैप में देख लेना है। प्रश्न पूछ सकता है कि निम्न में से कौन से जिले हैं जो उत्तरी मैदान में पाए जाते हैं। तो आपको इस चीज़ को ध्यान देना है कि प्रश्न पूछने की प्रकृति कुछ भी हो, कंटेंट यही रहेगा, पर प्रश्न पूछेगा तो कंफ्यूज नहीं होना है। दक्षिणी मैदान कौन सा है? ये गया है, राजगीर है, गिरियक है, बराबर है, खड़गपुर है, शेखपुरा, जमालपुर, बिहार शरीफ, ये ये त्रिभुजाकार मैदान है, ये त्रिभुजाकार मैदान है, ये पहाड़ियों से। अच्छा, टाल क्षेत्र, ये प्रश्न बना हुआ है, ये बहुत इंपॉर्टेंट, स्टार, स्टार मार्क कर लीजिए इसको। टाल जो है वो क्या होता है? वो निम्न भूमि क्षेत्र हो। जैसे मान लीजिए टाल जो होता है, हम्म, टाल जो होता है वो सबसे जो नीचे वाली जो भूमि होती है, जैसे ये ये नदी हो गई, ये नदी हो गई, बीच मैदानी हो गया, उससे सबसे निचली इलाका जो हो गया, या फिर कोई पहाड़ी हो गया, पहाड़ी हो गया, और बीचों के जो मैदान है उसमें उसमें जो सबसे निम्न वाला स्तर होगा, निम्न वाला जो जमीन होगा, उसको बोलते हैं टाल। टाल वाला जो क्षेत्र है वो निम्न भूमि क्षेत्र है, और इसे कहाँ से है? लखीसराय से पटना तक, ठीक है। इस जो है ये इसमें दो महत्वपूर्ण है, ठीक है, बड़हिया और मोकामा। अच्छा, दियारा भूमि क्या होती है? दियारा भूमि विशेष आकृति वाली भूमि है। विशेष आकृति वाली जो भूमि है वो क्या है? दियारा। दियारा जो है विशेष आकृति वाली भूमि है। कहाँ बनती है? गंगा के मैदान में बाढ़ क्षेत्र में बनती है। गंगा के मैदान में बाढ़ क्षेत्र में बनती है दियारा, ये बहुत महत्वपूर्ण है।
उत्तरी मैदान में, उत्तरी गंगा मैदान में चौर जो होता है निम्न भूमि, निम्न भूमि और मन जो होता है गोखुर झील। गो आप अगर ज्योग्राफी पढ़ेंगे तो जियोमॉर्फोलॉजी चैप्टर है एनसीईआरटी का, जो क्लास इलेवेंथ का चैप्टर जियोमॉर्फोलॉजी पढ़ेंगे उसमें बहुत सारे स्थलाकृतियाँ देखते हैं आप। तो गोखुर झील जो है उत्तरी मैदान में यानी कि चौर यानी जो निम्न भूमि है और मन यानी गोखुर झील की आकृति पाई जाती है। गोखुर झील कैसे बनता है इसका आपको जब ज्योग्राफी पढ़ाएंगे तो आपको हम बताएंगे। उसमें जो नदियां जो हैं अपना दिशा परिवर्तन करती हैं, तो उसी दिशा परिवर्तन में जो क्षेत्र जो होता है वो छूट जाता है, तो यहाँ से एक गोखुर झील का निर्माण होता है। तो ऐसे ये बहुत सारे जो है ये जो स्थलाकृतियाँ हैं उनके नामों को याद रखना है, इसी तरह से पाई जाती हैं। और क्या किस चीज़ से बना है? ये दक्षिणी पठारी क्षेत्र जो है, दक्षिणी पठारी क्षेत्र यानी कि जो बिहार से नीचे जो झारखंड वाला जो क्षेत्र है वो है, पश्चिमी कैमूर से लेकर पूरब में बांका तक। आप स्थिति को देख लीजिए, पश्चिमी कैमूर में लेकर के, ठीक है, वो बांका तक। तो आपको जो है ये बांका सब देख लेना है कैमूर से लेकर के, तो पूरा एकदम इधर इलाका। तो इस तरह से आपको मैपिंग, मैपिंग के साथ साथ जो है चीज़ों को पढ़ना, कंटेंट छोटा है इसलिए आपको रिवीजन करने में आसानी होगी। इसको आप बार बार देखिएगा। ये किस चीज़ से बना है? नीस, सिस्ट और ग्रेनाइट। पूछ सकता है कि प्रश्न भी पूछ सकता है दक्षिण, दक्षिणी पठारी क्षेत्र जो है निम्न में से किस चीज़ों से बना है, निम्न में से किस पठारों चट्टानों से बना है। ऑप्शन में हो सकता है कि ऐसे बन जाए कि बदलते प्रश्न की प्रकृति के अनुसार नीस, सिस्ट, ग्रेनाइट, नीस और सिस्ट न देकर के कुछ और चट्टानें दे दिया, ठीक है, सेडिमेंट्री रॉक्स दे दिया, मॉर्फो मतलब मेटामॉर्फिक कुछ भी दे दिया, और पूछेगा इसमें से केवल एक, केवल दो, केवल तीन, या एक दो तीन, दो तीन चार, ऐसे प्रश्न या कोई नहीं। तो आपको क्रम याद रखना है और इस चीज़ों को याद रखना है कि एकदम नीस, सिस्ट और ग्रेनाइट से बना है। इसके अंदर क्या आते हैं? इसके अंदर रोहतास और कैमूर जिले का कैमूर का पठार है जहाँ बलुआ पत्थर मिलते हैं। तो प्रश्न कैसा भी पूछे कंटेंट यही रहेगा, इसी से आपको बार बार पढ़ना है, तो आपको कंफ्यूज भी नहीं होना है। अच्छा, गया, मंदार, बराबर, जेवियन की पहाड़ियाँ, पहाड़ियों, ठीक है, ये सब याद रखिए। गया, मंदार, बराबर, जेवियन की पहाड़ियों, गंगेश्वरी, राजगीर, शेखपुरा के सुकर पीठ पहाड़ियाँ, बिहार शरीफ, मुंगेर और जमालपुर की पहाड़, ये पहाड़ियाँ वाले क्षेत्र हैं। अब मैं, मैं मैपिंग में जो जो ज्योग्राफी की जो दूसरी क्लास में कराऊंगा उसमें सारा चीज़ कंटेंट ये मैप पहाड़ियों के साथ साथ उसमें अन्य जो छूटे हुए जो भौगोलिक संरचनाएं हैं और अन्य जो भूगोल संबंधित तथ्य हैं उसको मैप के साथ हमने कराएंगे। इसमें हमने नदियां और अन्य चीज़ों को कवर किया है, आप नीचे देखते जाइए। सोन नदी जो है कैमूर के पठार को छोटा नागपुर पठार से अलग करती है। प्रश्न पूछ सकता है, बहुत स्टार मार्क करिए, प्रश्न तीन बार आया हुआ है bpsc में। सोन नदी जो है वो कैमूर के पठार को छोटा नागपुर पठार से अलग अलग करती है। तो प्रश्न पूछ सकता है कि किस कैमूर के पठार को छोटा नागपुर पठार से अलग करने वाली कौन सी नदी है, तो आपको ध्यान देना है सोन नदी। अब आपको मेजर रिवर्स इन बिहार, ये हमने कंटेंट दिया है। चूंकि आपको ये मैप मैं अटैच कर इसलिए कर किया हूँ नोट्स में क्योंकि घटना चक्र के तथ्यसार में या कोई भी किताब में इसे मैपिंग नहीं दिया हुआ है, आपको सीधे फैक्ट दिए हुए हैं, आपको फैक्ट समझने में परेशानी होगी क्योंकि अब जब तक आप मैप देखें नहीं, उस चीज़ को, उसकी अवस्थिति को समझे नहीं, तो आपको जो है दिक्कत होगी। तो इसलिए कोसी नदी को देख रहे हैं आप, कमला देख रहे हैं, बागमती देख रहे हैं, बूढ़ी गंडक देख रहे हैं, बूढ़ी गंडक, फिर गंडक है, घाघरा है, गंगा नदी है, कर्मनासा है, सोन है, पुनपुन है, फालू है, फिर गंगा नदी का जो ये विस्तार है यहाँ तक ये, ठीक है, महानंदा है, किऊल है और अजय है। इन नदी, अब ये इसलिए मैंने इसको अटैच किया, आप पढ़े होंगे गंगा का उत्तरी मैदान और गंगा का दक्षिणी मैदान, ये आपका हो गया गंगा का दक्षिणी मैदान। और कैसे बना ये, जो दक्षिण से नदियाँ आती हैं वो आकर के मिलती हैं, और ये हो गया उत्तर का मैदान, यहाँ से उत्तरी नदियाँ आकर बनती हैं। प्रश्न कैसे पूछ रहा है अब, अब आपसे ये प्रश्न नहीं पूछ रहा है कि वन लाइनर के तौर पे कि ये बताइए क्या है, ऐसा नहीं पूछता। प्रश्न ऐसे पूछ सकता है कि अच्छा कैसे पूछेगा मैं आपको बता रहा हूँ। हो सकता है गंगा के दक्षिणी भाग में मिलने वाली नदियों का उत्तर से दक्षिण का क्रम बताइए, या पूरब नहीं पूरब से पश्चिम का क्रम बताइए, उत्तर दक्षिणी सॉरी पूरब पश्चिम। तो गंगा के दक्षिणी मैदान में मिलने वाली जो दक्षिणी मैदान में पाई जाने नदियों का पूरब से पश्चिम क्रम बताइए या पूरब से पश्चिम का क्रम बताइए, पश्चिम से पूरब का। तो इस चीज़ों को याद रखना है। कर्मनासा नदी, सोन, पुनपुन, फलऊ, ठीक है, फाल्गु और किऊल और अजय, ये इसका क्रम याद रखिए, पूरब से पश्चिम का, पश्चिम से पूरब का। ठीक इसी तरह से इस क्रम को आपको पश्चिम वाले जो उत्तरी वाला जो गंगा का मैदान है उसमें भी देखना है, उसमें भी आपको इसी क्रम को देखना है, इसी क्रम को। ये क्रम बहुत ज़रूरी है क्योंकि प्रश्न अब क्रम से पूछ रहा है, अब प्रश्न पूछने की जो प्रकृति है वो बदल चुकी है। तो इसीलिए मैपिंग में ये वाला मैप बहुत, मुझे बहुत अच्छा लगा। इसमें हमने इसमें आउटलाइन दिया हुआ है और सारी नदियों का जो क्रम है वो दिया हुआ है। तो और इसके बाद जो है चलिए हम देख लेते हैं, इसमें हमने अटैच किया है बिहार की कुछ नदियाँ नदियाँ। अब इस फैक्ट्स को मैं पढ़ते जाता हूँ, आप जो है इसका अवस्थिति देखिए नदी का। गंगा नदी है, इसका उद्गम गंगोत्री के गोमुख से होता ही है। और अब देखिए कि ये इसमें महत्वपूर्ण क्या है। प्रश्न ये पूछ सकता है कि बिहार इनमें से किस जिलों में नहीं प्रवेश जाती है या किन जिलों में प्रवेश करती है, तो इसको देखना जरूरी है। पटना, बक्सर, मोकामा, भागलपुर, मुंगेर तट पर बसे और भोजपुर, सारण जिलों के बीचों बीच सीमा बनाती है। सरयू जो है यानी घाघरा नदी जो है यानी बहुत तबाही मचाती है, ये भी बाढ़ काफ़ी आता है। इसका नामपा श्रेणी नेपाल से उद्गम स्थल है और छपरा के निकट गंगा नदी में मिलती है, ठीक है। सीवान के समीप बिहार में प्रवेश करती है, उत्तर प्रदेश और बिहार की सीमा का निर्धारण करती है। बहुत इंपॉर्टेंट है। गंडक नदी, गंडक नदी को अपने ऊपर देखा होगा, नेपाल हिमालय से निकलती है, ठीक है। नेपाल में सप्तक गंडकी के नाम से जानते हैं, सप्त गंडकी, काली गंडक, नारायण गंडकी, नारायणी और सरग्रामी नाम से प्रसिद्ध है ये। और क्या है, हाजीपुर, सोनपुर, मुजफ्फरपुर तट जो है इसी पर बसे हुए हैं। बूढ़ी गंडक जो है ऊपर हमने देखा हुआ नदी बूढ़ी गंडक, बूढ़ी गंडक ऊपर आप देख रहे होंगे।
तो बूढ़ी गंडक जो है सोमेश्वर श्रेणी से निकलती है। सोमेश्वर श्रेणी के बारे में हमने आपको ऊपर बताया, ठीक। अच्छा, ये मुंगेर के निकट जो है गंगा नदी में मिलती है। इसमें क्या है, मुजफ्फरपुर, दरभंगा और मुंगेर तट ये बने हुए हैं। इसकी सहायक नदियाँ क्या है, बाणगंगा, मशान, उरई, हरहा। बाणगंगा बहुत महत्वपूर्ण है, इसको आप याद रखिएगा, बाणगंगा। इसके इसके जो सहायक नदियाँ हैं उसको आप देखते रहिए। बागमती, बागमती जो है वो निकलती है, ठीक है, ये कोसी नदी में जाकर मिलती है, ठीक, खगड़िया में। और कमला, कमला आप देखे होंगे, कमला ऊपर हमने देखा है आपको, मिथिला क्षेत्र की प्रसिद्ध नदी है, ठीक, मिथिला क्षेत्र की ये प्रसिद्ध नदियाँ हैं, ठीक। और इसका कौन सी प्रमुख सहायक नदी है, सौरी, ढोरी और बलान, ठीक। इसका जो नदियों के मिले बाद इसका नाम क्या होता है, कमला बलान हो जाता है। मधुबनी जिले में बिहागरा के पास जो है भारत में प्रवेश करती है कमला नदी। ऊपर आप देख रहे होंगे कमला नदी है कोसी के बगल में। ठीक इसी तरह से अब आते हैं, ये ये मैप मैंने डिटेल स्टडी के लिए अटैच किया हुआ है, क्योंकि इसमें सारा मैपिंग में, इस वाले मैप में पूरा रिवर का बहुत सारी चीज़ों का जो आउटलाइन नहीं दे करके पूरा विस्तार जिले के साथ दिया हुआ है, इसलिए इसको मैंने अटैच किया कि आप इसको भी देखिए। गंगा नदी का विस्तार देखिए, खगड़िया देखिए, ठीक है। इसके बाद जो है आप बूढ़ी गंडक पढ़े होंगे, बूढ़ी गंडक पढ़ने के बाद घाघरा पढ़े होंगे, गंडक पढ़े हैं, बागमती पढ़े हैं, दरभंगा पढ़े हैं, सुपौल पढ़े हैं। तो सब चीज़ें जो है ये सुपौल से किधर से कोसी और इनका क्रम देखिए, क्रम। तो ये आपने जो है महानंदा आपने देख लिया। तो इसी तरह से दक्षिण वाले जो है भाग इनका भी देख लीजिए। तो ये मैपिंग है और मैप के साथ आपको देखना ही देखना है। अब देखिए कोसी नदी, कोसी नदी जो है वो कहाँ से निकलती है, नेपाल और तिब्बत हिमालय क्षेत्र से, खगड़िया में प्रवेश करती है गंगा नदी में, ठीक है। सुन कोसी, अरुण कोसी, तैमूर कोसी, ये है बिहार का शोक। और भारत में जो कहाँ प्रवेश करती है, हनुमान नगर में, हनुमान नगर में भारतीय सीमा में प्रवेश करती है। महानंदा जो है दार्जिलिंग से उसका स्रोत है, ठीक। गंगा नदी गोडागारी गो, गोडागारी घाट बांग्लादेश में मिलती है, ठीक है। महानंदा दो सजाओं से मिलकर बनी है, एक धारा नेपाल से निकलती है और ठीक है, तो बिहार में राजमहल के निकट गंगा मिल जाती है, स्थानीय रूप से फुलहर नदी कहते हैं। दूसरी धारा महानंदा दार्जिलिंग से निकलती है और दिजनापुर मालदा होते हुए बांग्लादेश में नदी किनारे मिल जाती है। इसकी लंबाई जो है 400 किलोमीटर है। इसको ये लंबाई छोड़िए, इसको आपका इसका अवस्थिति याद रखना है। दो धाराओं से मिलकर बनी है। सोन नदी, सोन नदी है, यही एक नदी है जो आपको जो पठारी क्षेत्र है, यानी कि यानी मध्य प्रदेश के जो पठारी क्षेत्र हैं और पहाड़ी इस वाले क्षेत्र से निकलती है, अमरकंटक श्रेणी से, इस पर्वत की श्रेणी से निकलती है। और ये जो है मैकाल श्रेणी, मैकाल श्रेणी, मैकाल पर्वत के अमरकंटक श्रेणी से मध्य प्रदेश निकलती है, पटना के निकट मिलती है। और कौन कौन से जिले इसमें उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, झारखंड, बिहार में प्रभावित होती है। जोजिला, रोपद, रिहंद, कन्हार और उत्तरी कोयल, ये जो है इसके सहायक नदियाँ हैं। रिहंद बांध किस नदी पे है, इसको भी आप थोड़ा कमेंट करिएगा, देखते हैं इसका आपको आता है कि नहीं आता है।
पुनपुन नदी, पुनपुन नदी का आपने क्रम नीचे अपने ऊपर मैपिंग में देखा होगा, छोटा नागपुर पठार पलामू झारखंड से निकलती है। कर्मनाशा आपने देखा होगा, ये बहुत मतलब इसको अशुभ माना जाता है बिहार में। कैमूर पर्वत कैमूर बिहार में निकलती है, फिर गंगा नदी चौसा में जाकर मिलती है। उत्तर प्रदेश बिहार के बीच सीमा बनाती है, बिहार में से अशुभ यानी अपवित्र मानते हैं। अजय नदी आपने देखा होगा, देवघर झारखंड से निकलती है, बिहार बिहार के जो है मुंगेर जिले में प्रभावित होती है। तो ये आपका दो नदी और बचा हुआ है, दो नदी जो है इसके बाद जो है दो नदी और। तो किऊल जो है अपने ऊपर देखा होगा, किऊल का अवस्थिति आपने दिखाया मुझको, दिखाया मैंने आपको, ठीक है। तीसरी पहाड़ी क्षेत्र, ठीक है, खगड़िया से निकलती झारखंड से। और सबसे बड़ी बात है इसमें जो है ये बिहार झारखंड में जमुई, लखीसराय और किऊल नगर, नगर जो है इसके तट पे है, ठीक है। फल्गु जो है ये, ये पुनपुन नदी में जाकर मिलती है। बौद्ध और हिंदुओं के लिए बहुत महत्वपूर्ण है क्योंकि यहीं पे पिंडदान होता है, पितरपख में पिंडदान जो होता है इसी नदी पे होता है। किस पे? फल्गु पे। ये पुनपुन नदी में मिलती है, तो इसको याद रखना है। अच्छा, ये क्रम बड़ा अच्छा दे दिया है कि गंगा में उत्तर दिशा से मिलने वाली कौन सी नदियां हैं? घाघरा, गंडक, बूढ़ी गंडक, बागमती, कमला बलान, कोसी, महानंदा। इसको अपने मैप में देखा ही होगा, याद हो गया होगा आपको अब तक। तो गंगा नदी में दक्षिण दिशा में क्या मिलने वाली नदियां हैं? कर्मनाशा है, सोन है, पुनपुन है, फल्गु है, किऊल है। तो बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको आपने देख लिया। अब आपको ये कंटेंट में ये देखना है कि जो बिहार में प्रमुख जलप्रपात हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है, दुर्गावती जलप्रपात और ककोलत जलप्रपात। तीन चार बार ये रिपीट किया हुआ प्रश्न है। जिला क्या है? कैमूर है, ककोलत है इसका, ठीक है। और ये दुर्गावती जो न, जो जो जलप्रपात है इसका जो विशेषता क्या है? कर्मनाशा की सहायक नदी है, दुर्, दुर्गावती पर स्थित है, कैमूर रोहतास पठार पर अवस्थित है। और ककोलत जो है ये ककोलत पहाड़ी पर स्थित है, इसकी ऊंचाई डेढ़ सौ फीट के आसपास पाई जाती है। तो जो महत्वपूर्ण अब देखते हैं जलकुंड, क्योंकि क्वेश्चन वन लाइनर के तौर पे बन सकता है, bihar teacher वाले बहुत ध्यान दें, bpsc वाले, क्योंकि कि बिहार कुंड, ब्रह्माकुंड जो है, सप्तधारा, सप्तधारा सतधरवा जो है, और ये उसका उद्गम स्थल है राजगीर, ठीक है। राजगीर जो है इसका उद्गम स्थल, इसको ध्यान दीजिएगा। सूर्यकुंड जो है इसका, इसका भी उद्गम स्थल क्या है? राजगीर ही है। मखदूम कुंड जो है इसका स्थल भी राजगीर है, नानक कुंड में राजगीर है, ऋषि कुंड में मुंगेर है, सीता कुंड में मुंगेर है, लक्ष्मण कुंड में मुंगेर है और रामेश्वर कुंड में भी मुंगेर है। तो उद्गम स्थल को, महत्वपूर्ण जलकुंडों को ध्यान देना है। जलकुंड से हो सकता है प्रश्न बन जाए, प्रश्न बनने के चांसेस हैं, इसलिए आपको कुछ भी कंटेंट छूटना नहीं चाहिए। क्योंकि कंटेंट ही छोटा है तो इसमें से जो प्रश्न आएगा वो गलत नहीं होना चाहिए। बिहार की जो मिट्टियां हैं, अब ये मिट्टियां बहुत महत्वपूर्ण हैं। जो गंगा का उत्तरी मैदान हमने पढ़ा, जो गंगा के क्षेत्र का जो उत्तरी मैदान है और गंगा के क्षेत्र का जो दक्षिणी मैदान है, उसी के जो मिट्टियां पाई जाती हैं उसको देखना है। अब कैसे देखना है इसको? उत्तरी मैदान में पर्वतपादीय, तराई, बांगर और बलसुंदरी, बलसुंदरी, ये चार प्रकार की मिट्टियां पाई जाती हैं। अब पर्वतपादी जो है पश्चिमी चंपारण के उत्तर पश्चिमी भाग में ऊपर वाला जो क्षेत्र था, हमने इसको मैपिंग देखिएगा ऊपर, चूंकि मैप मैं बार बार देखने के लिए बोल रहा हूँ तो मैप आप देखते रहिएगा।
अच्छा, इसका देखिए, अब इसके बाद जो है तराई क्षेत्र में है, पश्चिमी चंपारण से किशनगंज तक। पूछ सकता है प्रश्न कि तराई क्षेत्र में निम्न में से कौन से जिले पाए जाते हैं, तो पश्चिमी चंपारण से लेकर के किशनगंज तक, बांगर क्षेत्र, पूर्णिया, सहरसा और कोसी नदी क्षेत्र जो है दरभंगा, मुजफ्फरपुर, करैल, इसे कवायल मिट्टी भी बोलते हैं, करैल और कवायल मिट्टी, ठीक है, बांगर वाला। और बलसुंदरी जो है पूर्णिया के दक्षिणी भाग से सहरसा, दरभंगा, मुजफ्फरपुर के दक्षिणी भाग तक, सारण तक, ठीक है। तो इसको आप एक बार अच्छे से देखिएगा। अच्छा, खादर जो है वो कौन सी मिट्टी है, वो नवीन जलोढ़ मिट्टी। खादर जो है नवीन जलोढ़ मिट्टी है, ठीक है। अब गंगा का दक्षिणी भाग देखते हैं। अब गंगा का जो दक्षिणी वाला मैदान है उसमें जो है इसमें इसमें तीन से चार प्रकार की मिट्टियाँ पाई जाती हैं, जिसमें एक तो टाल मिट्टी है। टाल मिट्टी जो है पटना, मुंगेर और भागलपुर, ये लखीसराय वाला जो है क्षेत्र है इधर, उसके आसपास का क्षेत्र है पटना, मुंगेर और भागलपुर में टाल मिट्टी है। अभ्रक मिट्टी कहाँ पे है, नवादा में। अभ्रक जो कहाँ पाए जाते हैं, कुछ जिलों का हमने ऊपर नाम बताया है, उसको आप रिवाइज करिएगा, प्रश्न पूछ सकता है। बलथर जो है वो कैमूर पठार राजमहल की पहाड़ियों पर निकट होता है। लोहा होता है इसलिए ये लाल होता है। लाल बलुई जो है वो कहाँ, कैमूर और रोहतास के पठार के छोटे मोटे अनाजों की खेती के लिए बहुत उपयुक्त है लाल बलुई। चूँकि मोटे अनाजों के लिए जो है क्या नाम दिया गया है केंद्र सरकार द्वारा, और उसका वर्ष मनाया जा रहा है, यूएन ने भी घोषित किया है, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है। मोटे अनाज के लिए लाल बलुई जो है रोहतास कैमूर वाले पठारी विभाग में खेती के लिए उपयुक्त है ये मिट्टी, लाल बलुई वाली मिट्टी। तो मोटे अनाज जो है इसमें चर्चा में है, तो प्रश्न हो सकता है कि इसी से बन जाए कि इनकी किस जिलों में कौन सी मिट्टी जो है इसके लिए उपयुक्त है, किस जिले में पाई जाती है। तो आपको प्रश्न जहाँ से बन रहे हैं उनके सभी आयामों को देखना है। मोटा अनाज जो है उस पर प्रश्न बनेगा बनेगा, करंट अफेयर में है, इसको आप पढ़िएगा। श्री अन्न बोलते हैं, ठीक है, श्री अन्न। तो अब यह रिवर बेसिन है, ये मैपिंग मैंने लगाया, ये आपको सारे मैपिंग एक एक पीडीएफ में कहीं नहीं मिलने वाले, किसी लेक्चर में नहीं मिलने वाले। तो आपको जो है छोटा सा कंटेंट मात्र, तो रिवर बेसिन को जरूर ध्यान देना है। रिवर बेसिन होता क्षेत्र है कि जो नदी है उसका जो बेसिन क्षेत्र है उसको आपको बहुत ध्यान देना होता है कि ये जिलों में विस्तार क्या है। अगर आप ऊपर जो जिले वाली मैपिंग पढ़ कर लेंगे तो करना, तो उसके बाद रिवर बेसिन को पढ़िएगा। इसीलिए हमने रिवर बेसिन के मैप को सबसे लास्ट में रखा कि ये महानंदा बेसिन है, ऊपर कोसी बेसिन है, कमला बलान बेसिन है, ठीक है, बागमती जो है भी बेसिन है, गंडक बेसिन है, सोन बेसिन है, करनासा नदी इधर था, पुनपुन था, हरोहर बेसिन है, किऊल है, बदुआ है, ठीक है, चंदन बेसिन है। तो ये बेसिन है और ये बीच वाला जो क्षेत्र है वो गंगा का बेसिन तो है ही, वो सदाबहार बेसिन है, गंगा वाला बीच का क्षेत्र है। ये बिहार को दो भागों में बांटती है गंगा नदी, तो ये उत्तरी पश्चिमी, तो ये जो गंगा वाला क्षेत्र है वो तो है, बेसिन आपको देखना है और इनके बेसिन के क्रम को देखना है। प्रश्न हो सकता है ये पूछ दे कि पूर्व से पश्चिम का क्रम बताइए इन बेसिन नदी नदी क्षेत्रों का, तो प्रश्न कैसा भी पूछे, प्रश्न ऐसे ही पूछेगा, तो आपको सभी चीज़ों के लिए तैयार रहना है। इसी कंटेंट को कई बार पढ़ना है। इस इस कंटेंट को आप हमारे टेलीग्राम चैनल से डाउनलोड करिए study for I S P C S से, और हम लोग bihar special का पूरा सीरीज कराने करा करा देंगे, एकदम तीन से चार दिनों में ख़त्म हो जाएगा इसी तरह से। और हमने एंशियंट हिस्ट्री का पूरा सीरीज हमने कवर करा दिया है, वो भी घटना चक्र से हमने पढ़ाया है, हैंड रिटन नोट्स हैं और मैपिंग के साथ पढ़ाया है।
आप उस सीरीज को देखिए, बार बार देखिए, प्लेलिस्ट में है, उसका प्लेलिस्ट का लिंक हम डिस्क्रिप्शन में दे देंगे। और इसको स्टडी फॉर IAS PCS से टेलीग्राम को डाउनलोड करिए, टेलीग्राम से नोट्स को कई बार पढ़िए। और आप कंटेंट अगर पसंद आ रहा हो तो हमारे चैनल को जरूर सपोर्ट करिए, सब्सक्राइब करिए और जरूर लाइक करिएगा। धन्यवाद।